अमरीकोन ने बुद्धवार को हर्याना में भी दस्तक दे दी है पहले ही दिन सूबे में च्छे नए केस आ गए बुद्धवार को ही अमरीकोन के तेलांगना में 14, केरल में 9, राजिस्तान में 4, दिल्ली में 3, पश्ची में बंगाल में 2, आंधर पर्देश में एक नया केस स विज ने बुद्वार को विधान सभा में बताये कि गुडगावा फरीदाबाद में ओम्री कौन के तीन तीन नए मामले सामने आये हैं। गुरुग्राम के तीनों मरीजों की ट्रेवल हिस्ट्री के मताबिक दुबाई के रास्ते से वे ब्रिटें से लोटे थे। तिलांगना में मिलेज सभी चोदा नए केस मेडिकल टूरिस्ट के हैं और दो ब्रिटें से आये हैं। बागी चोदा केन्या सोमालिया से आये थे। किंद्री स्वास्ते सची राजेश भूशन ने कहा कि ओम्रे करोन के पुराने वेरेंट डेल्टा के मुकाबले तीन गुना तेजी से फैलता है। इसलिए राज्य जरूरी उपाए अपनाना शुरू कर दे। आये जानते हैं अब किन-किन राज्यों में क्या नियम लागू हो चुके हैं। पूरी गाइडलाइन क्या है। कंटेंड्मेंट जोन बनाने के लिए क्या नियम है। कब लगाया जा सकता है नाइट कर्फ्यू। स्वास्थे मंतराले ने कहा कि अगर किसी जिले में पिछले एक हफ्ते से टेस्ट पोजटिविटी रेट 10 फीजदी से ज़्यादा है या ऑक्सिजन बैट की और क्यू पैंसी 40 फीजदी से ज़्यादा हो चुकी है तो जिले में पाबंदिया लगाई जा सकती हैं। पाबंदियों में नाइट करशू, टेस्टिंग और कंटेंटमेंट जोन जैसे उपाय शामिल हैं। इसमें डेटा एनलैसिस पर जोर देते हुए राज्यों और केंदर शासित परदेशों से अपनी सीमा में आने से पहले संक्रमन रोकने के उपाय करने को कहा गया है। वही स्वास्थे मंतराले ने कहा कि बाकी परिस्थितियों को देखते हुए दस फीजदी से कम पोजटिविटी रेट होने के बाद भी पाबंदिया लग सकती हैं। जन संख्या घनतों और आमरी करोन की तेज रफतार को ध्यान में रखकर फैसला लिया जा सकता है।